नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो के अंदर। और अपने वीडियो का थंबनेल देखा कि ये वीडियो थोड़ा सा राजनीति के ऊपर होने वाला है और साथ में आपके अधिकारों के ऊपर होने वाला है, क्योंकि वोट डालना हमारा अधिकार है, लेकिन इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग होंगे। एक वो लोग जिन्होंने अपना मन बना लिया है कि मुझे इस पार्टी को, इस व्यक्ति को वोट देना है। दूसरे लोग वो होंगे जो कि अभी सोच रहे होंगे कि मैं वोट किसको दूं, मुझे वोट तो देना है लेकिन मैं किसको वोट दूं समझ नहीं आ रहा है। देखते हैं जिसको सब लोग वोट देंगे उसको हम भी दे देंगे। और तीसरे वो लोग होंगे जो बोलेंगे मेरे एक वोट से होता क्या है, मैं अगर वोट नहीं भी दूंगा तो क्या फ़र्क पड़ने वाला है। ये वो टाइप के लोग होंगे। तो अब अगर इन तीनों में से कोई भी हो तो आपके लिए वीडियो स्पेशल है। आप वोट दे रहे हो, फिक्स कर लिया है, वो बहुत अच्छी बात है। आप कंफ्यूज हो तो आप इस वीडियो के माध्यम से फिक्स हो जाओगे कि आपको किसको वोट देना है। अब हम सबसे पहले बात करें कि आज के टाइम पे हमारे सामने दो सबसे बड़ी पार्टी हैं, BJP, Congress. इसके अलावा और भी बहुत सारी पार्टियां हैं, तो हम वोट किसको दें। आपको पता होगा कि Congress ने अपना मैनिफेस्टो पब्लिक किया है और BJP ने अपना मैनिफेस्टो पब्लिक किया है। उसके अंदर किसान के बारे में, युवा के बारे में, महिलाओं के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में, शिक्षा के बारे में, बेरोजगारी के बारे में, मतलब सभी टॉपिक के बारे में सभी लोगों ने अपनी अपनी गारंटियां दी। वो एक अलग पार्ट है। अब उसमें से कौन अपनी गारंटी को पूरा करेगा वो तो आने वाले पाँच साल में ही पता चलेगा। लेकिन अभी आपके पास जो मौका है वो मौका क्या है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें तो आपको सबसे पहले किसी बड़े केंद्र के मंत्री को देख के वोट नहीं देना है। आप अगर ये सोच रहे हो कि मैं राहुल गांधी को देख के, मोदी जी को देख के या फिर किसी और को देख के वोट डालूं, तो आप ये बिल्कुल गलत सोच रहे हो। क्यों? इसका भी आपको मैं इसी वीडियो के अंदर प्रैक्टिकली फैक्ट के थ्रू बताने वाला हूँ। सबसे पहले अगर हम बात करें कि आपके सामने अभी आप जिसको वोट डालने वाले हो वो कुछ ऑप्शन होंगे आपके सामने। हो सकता है वो Congress का हो, BJP का हो या किसी और पार्टी का हो, उनमें से ही आपको किसी एक को वोट डालना है। तो अब हम किसको वोट डालें? तो सबसे पहले आपको देखना है कि जिस भी व्यक्ति को आप वोट डालने जा रहे हो वो व्यक्ति ईमानदार हो, सबसे पहली चीज़। उस व्यक्ति ने पहले क्या-क्या काम किया है, जो वादे किए हैं वो काम किया है कि नहीं किया है, या फिर आने वाले टाइम में काम कर सकता है क्या, ये चीज़ आपको देखनी होगी। दूसरी, वो भ्रष्टाचारी तो नहीं है, वो करप्ट तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है कि उसके ऊपर ऑलरेडी बहुत सारे केसेस चल रहे हो, उसने कुछ गलत एक्टिविटी की हो। अगर वो ऐसा है तो उसको अपनी लिस्ट से हटा दीजिए, क्योंकि जिस व्यक्ति के ऊपर केस चल रहे हैं भ्रष्टाचार के या फिर किसी और गलत एक्टिविटी के, वो क्या आपका भला करेगा, क्या आपकी समाज का भला करेगा और क्या देश का भला करेगा? तो उसको तो आप बिल्कुल साइड कर दीजिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अब जिसको भी आप चुनने जा रहे हो वो एटलीस्ट पढ़ा लिखा होना चाहिए, वो इतना समझदार होना चाहिए कि अच्छे और गलत चीज़ों के बारे में डिबेट कर सके। तीसरी चीज़ आपको ये देखनी है कि आप जिसको वोट देने जा रहे हो वो वोट देने के लायक हो, मतलब वो ईमानदार के साथ साथ ऐसा व्यक्ति हो जो चीज़ों का सम्मान करता हो, रिस्पेक्ट करता हो, संविधान को मानता हो, संविधान की रिस्पेक्ट करता हो, एक आम व्यक्ति की रिस्पेक्ट करता हो। ऐसा ना हो कि आम पब्लिक उसके सामने कुछ ना हो कि अभी सामने वाले को वोट की ज़रूरत है तो आपके सामने आ रहा है, हाथ जोड़ रहा है कि वोट दो हमें, लेकिन एक बार जब चुनाव हुआ तो पाँच साल तक कोई दर्शन नहीं होंगे, पता नहीं चलेगा कि मंत्री जी किधर गए, पता नहीं चलेगा आपने जिसको वोट दिया वो किधर गए। अगर वो ऐसा है तो भी आपको उसको वोट नहीं देना है, ठीक है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ डेवलपमेंट। डेवलपमेंट मीन्स विकास। आप जहाँ पर भी रहते हो आसपास आप देखिए आसपास कितना विकास हुआ है, और अगर नहीं हुआ है और जिसको आप वोट देने जा रहे हो क्या वो विकास कराएगा कि नहीं कराएगा, ये आपको अभी से सोच लेना है। क्योंकि पाँच साल के लिए आप एक व्यक्ति को चुनने जा रहे हो, एक बार आपने बटन दबा दिया उसके बाद टाटा बाय बाय, पाँच साल तक फिर आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। अगर आपका गलत बटन दबा तो पछताएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको देखनी होगी। और मैं आपको पहले बोल रहा था कि क्यों ईमानदार होना ज़रूरी है, क्यों पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है, इस चीज़ का मैं आपको जवाब दे देता हूँ। देखिए, मान के चलिए आप किसी क्षेत्र में रहते हो, वहाँ पर कोई समस्या है और उस समस्या को जब आप सामने वाले के पास लेके जाएंगे तो अगर वो रिस्पेक्ट करता है एक आम व्यक्ति की तो वो आपके सुनेगा, ठीक है। दूसरी चीज़, अगर वो पढ़ा लिखा है तो उस समस्या के समाधान के लिए वो क्या करेगा, ऊपर जाएगा। ऊपर मतलब पार्लियामेंट में या फिर जो ऊपर की सरकार बैठी है वहाँ पर अपनी समस्याओं को रखेगा। अब पढ़ा लिखा क्यों होना ज़रूरी है, ये चीज़ यहाँ पर काम आएगी। अगर वो व्यक्ति सक्षम है, अपनी बात आसानी से रख पा रहा है, तो वो पार्लियामेंट के अंदर डिबेट कर पाएगा, फाइट कर पाएगा, और वो भी मजबूती के साथ। मान के चलिए आपने अपने लोकल के व्यक्ति को नहीं देख के आपने ऊपर मोदी जी को देख के, राहुल गांधी को देख के या किसी और व्यक्ति को देख के वोट दे दिया, तो कल जब आप समस्या में होंगे, कल जब आपके क्षेत्र में प्रॉब्लम होगी तो आप उनके पास जाएंगे अपनी समस्या लेके? नहीं जाएंगे। आप अपने क्षेत्र के जो भी विधायक होंगे, अपने क्षेत्र के जो भी एमपी होंगे, उनके पास जाएंगे। तो आप उनको वोट दे रहे हो, तो आपको ऊपर ना देख के इधर देखना है जिसको आप वोट देने जा रहे हो, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और अगर मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया ना कि वो पढ़ा लिखा होगा तो पार्लियामेंट में मजबूती के साथ आपकी समस्याओं को रख पाएगा, और जब मजबूती के साथ अपनी समस्या वहाँ पर रखी जाएंगी तो उनका समाधान होगा, तब आपके गांव का, आपके क्षेत्र का विकास होगा। इसलिए आपको ये सभी चीज़ें देख के अपना मतदान करना है।
अब यहाँ पर मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा। अभी रिसेंटली जो चुनाव हुआ था 2019 का, कोई सा तो ऐसा विधानसभा सीट था जहाँ पर बहुत कम वोटों से वहाँ पर चुनाव जीता गया था। तो आपको ये चीज़ तय करनी है कि अगर आप वोट अपना नहीं डाल रहे हो या फिर सोच रहे हो कि आपके वोट डालने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, तो ये बहुत गलत बात है। आपके एक एक वोट से बहुत फ़र्क पड़ता है। आपको अगर अपना अधिकार मिला है, आपको अगर वोट डालने का अधिकार है, आप 18 साल प्लस हो, आपका वोटर आईडी कार्ड है और आप सक्षम हो, तो आप अपना मतदान ज़रूर करें। ये आपका अधिकार है, कर्तव्य है और इसको पूरा करना भी आपका कर्तव्य है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको जो चीज़ें बताई हैं कि आपको अपने वोट डालते समय जिसको आप वोट डाल रहे हो उसमें क्या-क्या होना चाहिए, क्या-क्या नहीं होना चाहिए, वो आपके लिए क्या कर सकता है, आपके घर के लिए क्या कर सकता है, आपके समाज के लिए क्या कर सकता है, आपके क्षेत्र के लिए क्या कर सकता है, आपके प्रदेश के लिए क्या-क्या कर सकता है। और जब यहाँ पर विकास होगा तो देश ऑटोमेटिक विकास करेगा। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के, एम्प्लॉयमेंट को ध्यान में रख के, युवाओं को ध्यान में रख के, महिलाओं को ध्यान में रख के, स्वास्थ्य सुविधाओं को ध्यान में रख के आपको वोट देना है। और इन सभी सुविधाओं में भी दो चीज़ें होती हैं, उसको भी आपको देखना होगा। एक तो नॉर्मल सुविधाएं होती हैं और एक एडवांस सुविधाएं होती हैं। नॉर्मल मतलब दिखावे की। अगर आपके गांव में एक अच्छी अस्पताल है, बढ़िया अस्पताल है, दिखावे के लिए बनी, उसमें डॉक्टर नहीं है, इलाज ठीक से नहीं हो रहा, तो मतलब क्या है उस अस्पताल का। आपके गांव में एक बढ़िया स्कूल है, आपके क्षेत्र में बढ़िया स्कूल है, कॉलेजेस है, लेकिन वहाँ पर पढ़ाई ठीक से नहीं हो रही है, टीचर्स नहीं है, तो फिर क्या मतलब ऐसे स्कूल का। तो ये सब चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है वोट देते टाइम। तो इन सब चीज़ों को बताने का मेरा मतलब, मेरा उद्देश्य केवल इतना ही है कि आप जब वोट डालने जाएं तो एटलीस्ट इन सब चीज़ों के बारे में सोचें और उस व्यक्ति को वोट डालें जो आपके लिए, आपके क्षेत्र के लिए और देश के लिए कुछ कर सके। और अगर आप इंडिया में रहते हो, भारत के नागरिक हो, 18 साल आपकी उम्र हो चुकी है, तो आप अपना वोट ज़रूर डालें। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और आपके आसपास के जो लोग हैं जो अभी डिसीजन नहीं ले पा रहे किसी कारणवश, उनको लगता है कि वोट डालना ज़रूरी नहीं है, किसको वोट डालें, तो आप उन तक ये वीडियो शेयर करें ताकि वो इन सब फैक्ट को देख के समझ के अपना मतदान कर सकें। चलिए, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और thank you so much and जय हिंद, जय भारत।